नमस्कार। 23जनवरी को बाला साहब ठाकरे का जन्मदिन है। महाराष्ट्र के सबसे सम्मानजनक शख्सियत, जिनके नाम मात्र से एक पार्टी चलती रही और एक पार्टी ही नहीं, पूरे महाराष्ट्र में एक समय ऐसा बोलबाला कि फिल्म इंडस्ट्री से लेकर क्रिकेट में भी हर बड़े एक्टर एक्ट्रेस से लेकर क्रिकेट के स्टार उस मातोश्री में जाकर सर झुकाते थे। सत्ता पे कभी काबिज नहीं हुए, लेकिन सत्ता उनके सामने रेंगती थी, मुख्यमंत्री उनके सामने रेंगते थे। ऐसे थे बाला साहेब ठाकरे, जिनके घर जाकर ही देश के प्रधानमंत्री तक मिलने जाते थे। आज दुर्गति ये है कि मातोश्री से निकलकर शिवसेना सुप्रीमो 10 जनपथ में सर झुकाने को मजबूर होते हैं। सत्ता उन्हें जनता ने सौंपी भाजपा के साथ, लेकिन वो मिल गए कांग्रेस और एनसीपी के संग और सरकार बना ली। 23जनवरी को बहुत कुछ होना है। कहते हैं कि 23जनवरी को बाला साहब के भतीजे राज ठाकरे, जो लगातार धीरे-धीरे एक तरह से जनता के द्वारा खारिज होते जा रहे हैं, वो नए शक्ति समीकरण में लगेंगे। मनसे का झंडा बदलेगा, उसके झंडे से तीन रंग एक रंग में बदल जाएगा, केसरिया मय हो जाएगा, नीला और हरा गायब हो जाएगा। उसकी ट्रेन के इंजन वाले चुनाव चिन्ह को रफ्तार पकड़नी है। और ये आइडिया क्या अमित शाह के तरफ से मिला है? इस आइडिया के क्या मोल हैं? दरअसल मनसे चुनाव पूर्व गठबंधन कर रही थी एनसीपी और कांग्रेस संग। मनसे की बहुत बड़ी मांग भी नहीं थी। मनसे चाहती, चाहता था कि उसे कम से कम एक सांसद उसका जीत कर संसद भवन पहुंचे, कम से कम तीन संसदीय क्षेत्र में उसे महाराष्ट्र में 48 में से 3 में उसे चुनाव लड़ने का मौका मिले, लेकिन विधानसभा में वो एक बड़ी पार्टी के रूप में उसकी भूमिका हो और विधानसभा जो कुछ ही महीनों में होने थे उसमें इस गठबंधन में मनसे की भूमिका बड़ी हो। लेकिन कांग्रेस को इससे आपत्ति थी। आपत्ति सीटों को लेकर नहीं थी, आपत्ति इस बात को लेकर के थी कि कांग्रेस एक नेशनल पार्टी है, वो एनसीपी की तरह सिर्फ महाराष्ट्र के दायरे में नहीं है। यदि वो मनसे से गठबंधन कर लेता है तो बिहार और उत्तर प्रदेश की जनता को क्या जवाब देगा? ये दुविधा कांग्रेस की बनी रही और इसीलिए चुनाव पूर्व गठबंधन एनसीपी और कांग्रेस का मनसे के साथ नहीं हुआ। लेकिन मनसे की पैतृक संगठन, पैतृक पार्टी शिवसेना से कांग्रेस और एनसीपी ने गठबंधन कर सत्ता हासिल कर लिया। तो ये टीस मनसे के अंदर में भी है और जिससे अलग हट करके सत्ता छीन करके शिव सैनिकों ने सरकार बना ली, वो टीस उस भाजपा को भी है। तो क्या अंदर खाने एक बड़ी प्लानिंग हो रही है जो मीडिया में चर्चा हो रही है कि देवेंद्र फडणवीस से आखिर क्यों मिले राज ठाकरे? दोनों ने इनकार कर दिया कि अभी गठबंधन या किसी ढंग की कोई बात नहीं है। सच बात है, चुनाव भी तो नहीं है हाल में। तो क्या इतनी आसानी से भाजपा के लिए आसान होगा मनसे को स्वीकार कर लेना, जो कांग्रेस के लिए संभव नहीं हो पाया? आखिर भाजपा भी तो नेशनल पार्टी है। उत्तर प्रदेश में आज उसका बहुत बड़ा जनाधार है, बिहार में उसका बड़ा जनाधार है, उत्तर भारत में की बदौलत ही सत्ता में वो है। तो क्या इतनी आसानी से उस राज ठाकरे को स्वीकार कर लेगी भाजपा, जो उत्तर भारत में, यूपी और बिहार में नफरत के पर्याय हैं, जो इतनी घृणा महाराष्ट्र के अंदर उत्तर भारतीयों के लिए पाले बैठे रहे? तो क्या अमित शाह ये चाहते हैं कि थोड़ा बदलाव करे अपने चरित्र में, अपने चेहरे में, अपने रंग में थोड़ा मन से बदलाव करे? इसीलिए उसे पहले अपने झंडे को केसरिया करना होगा, शिवसेना के वोट को खींच लेना होगा, धीरे धीरे अपना चरित्र ऐसा बनाना होगा कि सिर्फ वो महाराष्ट्र के दायरे में नहीं है, उसके अंदर किसी भी ढंग से बिहार यूपी के जनता के लिए अपमान का भाव नहीं है, नफरत का भाव नहीं है। यह बदलाव करने में अभी राज ठाकरे को वक्त लगेगा। तो क्या इतना वक्त अमित शाह देना चाहते हैं? इस वक्त में मनसे को यह दिखाना होगा कि वो ताकतवर हो चुकी है। कुछ चुनाव ऐसे बीएमसी के जीतने होंगे, कुछ निगम के चुनाव अलग-अलग शहरों के जीतने होंगे, दिखाना होगा जमीन पर कि वो ताकतवर हो गई है, उसने खींच लिया है वोट शिव सैनिकों का। और ये भरोसा अमित शाह को इसलिए है क्योंकि उन्हें लगता है कि शिवसेना का कांग्रेस और एनसीपी में जाने से जरूर कार्यकर्ताओं का एक बहुत बड़ा वर्ग निराश है, जो बाला साहब ठाकरे के सपने को टूटता हुआ देख रहा है। इसलिए कि जिस वीर सावरकर के लिए शिव सैनिकों ने मांगा था भारत रत्न, उस बाला उस सावरकर का तो खुलेआम राहुल अपमान कर रहे हैं कि वो सावरकर नहीं हैं, वो गांधी हैं, क्योंकि सावरकर डरते थे, डरपोक थे, माफी मांगते थे। ऐसा अपमान, अपमान यही नहीं रुका, मध्य प्रदेश में कांग्रेस के, के प्रकोष्ठ ने, कांग्रेस सेवा दल ने अपने बुकलेट में सावरकर का ऐसा अपमान किया कि इससे पहले नहीं हुआ था। वो कांग्रेस जो गठबंधन की सहयोगी है शिवसेना की, कहा कि समलिंगी थे सावरकर, जिनके संबंध थे गोडसे के, इससे ज्यादा अपमान क्या हो सकता है सावरकर का। शिवसेना ने उस अपमान को भी सहा क्योंकि उसे सत्ता चाहिए। तो क्या ये इतनी आसानी से शिवसैनिकों ने पचा लिया?
क्या राज ठाकरे शिवसैनिकों के अंदर इसी दर्द को भुनाना चाहेंगे? हर किसी को मंत्रिमंडल भी तो नहीं मिला मुख्यमंत्री बनने के कारण। यदि मुख्यमंत्री आप बन गए, अपने पुत्र को एक बड़ा मंत्रालय दे दिया, तो बाकी शिवसैनिकों को क्या मिला? सत्ता भी तो नहीं, क्योंकि अकेले तो शिवसैनिक की सरकार नहीं है। इस सरकार में हिस्सेदारी तो असल हिस्सेदारी चलती, कहते हैं रिमोट कंट्रोल तो शरद पवार के पास है, तो फिर शिवसैनिकों को क्या मिला? ऐसे में जब शिवसैनिकों को सत्ता का स्वाद भी नहीं मिला तो फिर वो सावरकर का अपमान, हिंदुत्व का अपमान कितने दिनों तक झेल सह पाएगा? क्या उसी को भुना लेना चाहेगा सिर्फ मन से? और भाजपा उसे इतनी आसानी से उस वोट बैंक को नहीं भुना सकती, इसीलिए क्या ये जिम्मेदारी मनसे को दिया जाएगा, राज ठाकरे को दिया जाएगा? राज ठाकरे को जमीन पर पहले ये दिखाना होगा निगम चुनावों में कि उसने शिवसेना को वोट को एब्सॉर्ब कर लिया है, खींच लिया है, तभी उसे गठबंधन में लिया जाएगा। क्योंकि भाजपा कोई छोटा मोटा सौदा अमित शाह करना नहीं चाहेंगे। वो चाहेंगे कि अब शिव सैनिकों को पूरी तरह से खत्म कर दिया जाए, खल्लास कर दिया जाए। इसके लिए इस वक्त में राज ठाकरे को यह भी प्रयास करना पड़ेगा कि महाराष्ट्र के अंदर उत्तर भारतीयों के प्रति जो पीछे का जो उनका अपमानजनक व्यवहार था वो खत्म हो, और इसकी शुरुआत निश्चित रूप से उस बाला साहब ठाकरे के जन्मदिन पर होगा। आखिर बाला साहब ठाकरे ने भी तो कभी दक्षिण के प्रति नफरत से अपनी राजनीति शुरू की थी, लेकिन बाला साहब ठाकरे का जो सम्मान है, बाला साहब ठाकरे के छतरी के नीचे रहकर, क्योंकि बहुत प्रिय थे राज ठाकरे बाला साहब ठाकरे के भी, तो क्या एक तरह से फिर से घर वापसी करके अपने भाई के ही उस वोट को एब्जॉर्ब कर लेंगे, खींच लेंगे, इसका इंतजार कर रही है भाजपा। दिलचस्प ये देखना है कि यदि मीडिया थिथले रूप से इसे देख रही है कि राज ठाकरे और भाजपा के बीच गठबंधन हो रहा है, तो उसका भी इंतजार करना होगा। इंतजार लंबा है क्योंकि जल्दबाजी भाजपा को नहीं है। जल्दबाजी इसलिए नहीं है कि जितना वक्त अभी लगेगा शिवसेना का भरोसा जनता में और टूटेगा। इसलिए टूटेगा कि शिवसेना धीरे धीरे अपने मूल चरित्र से भटकती जा रही है। उसे सावरकर के प्रति नफरत को लेकर गुस्सा नहीं आ रहा, उसे हिंदुत्व को लेकर गुस्सा नहीं आ रहा। सीएए पर उसके ढुलमुल स्टैंड से उसके वोट बैंक प्रभावित होंगे। भाजपा यही चाहेगी और इसीलिए मनसे को भाजपा इतना तैयार करना चाहेगी कि कम से कम वो शिव सैनिकों को, शिवसेना को खोखला कर सके। तो अभी इंतजार करना होगा भाजपा और मनसे के गठबंधन को, लेकिन पर्दे के पीछे जो खेल चल रहा है वो अदृश्य रहेगा।
कई अदृश्य खेल बहुत ताकतवर होते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। यदि ये वीडियो और ये विश्लेषण आपको पसंद आए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये कहानी दिलचस्प है, जितनी आसान दिखती है उतनी होती नहीं है। चुनाव पूर्व गठबंधन करके मनसे को कांग्रेस के साथ, एनसीपी के साथ जाना था, मगर चली गई शिवसेना। और चुनाव बाद अब मनसे धीरे धीरे भाजपा की तरफ लौट रही है। कहते हैं दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। राजनीति में यह समीकरण सबसे तेज चलता है। तो बहुत कुछ अपने चरित्र में, अपने चेहरे में मनसे को, राज ठाकरे को बदलाव लाना होगा, तभी वो स्वीकार होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।